नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और आपके साथ मैं हूं fiza kazmi. पंजाब में कांग्रेस की सियासत में उथल पुथल मचाने वाले navjot singh sidhu इन दिनों खुलकर बागी होकर सामने आ गए हैं। navjot singh sidhu ने अपने सभी बागी रुख को जनता के सामने खुलकर जग जाहिर करना शुरू कर दिया है। पंजाब में लगातार अमरिंदर सरकार पर हमलावर navjot singh sidhu वो कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहते हैं जिसकी वजह से उन पर कोई भी यानी punjab sarkar पर कोई भी सवाल ना उठ सके। पंजाब में अदायगी मामले को लेकर लगातार navjot singh sidhu अमरिंदर सरकार पर हमलावर हैं। वो नाम ना लेकर कई बार सरकार पर तंज कसते दिखाई देते हैं। हालांकि ये लाख कयास किए गए आलाकमान की ओर से भी कि जल्द ही पंजाब में सिद्धू को एक बड़ा पद दे दिया जाए, उनको उप मुख्यमंत्री का पद दे दिया जाए, लेकिन अमरिंदर यानी कि कैप्टन पंजाब के वो नहीं चाहते हैं कि पंजाब में navjot singh sidhu को कोई भी बड़ा पद मिल सके। इस पूरे खींचतान के बीच, इस पूरी राजनीति के बीच अब navjot singh sidhu और उनकी पत्नी नवजोत कौर सिद्धू खुलकर सामने आ गए हैं और उन्होंने बागी रुख अपनाना शुरू कर दिया है। लेकिन पंजाब की राजनीति में इस तरह से navjot singh sidhu का खुलकर कांग्रेस के खिलाफ बागी रुख अपनाना क्या कांग्रेस के लिए आने वाले आगामी विधानसभा यानी दो हज़ार बाईस में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उसके लिए कितना घातक साबित हो सकता है, ये रिपोर्ट देखिए।
कांग्रेस नेता navjot singh sidhu का यूं तो विवादों से गहरा नाता रहा है, लेकिन इन दिनों वो एक नए विवाद को जन्म देते दिखाई दे रहे हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन amrinder singh और navjot singh sidhu के बीच की अदावत किसी से भी छिपी नहीं है। शायद यही वजह है कि सिद्धू ने amrinder singh को अब उनके सियासी गढ़ यानी पटियाला में असहज करने की ठान ली है। बीते कुछ समय से navjot singh sidhu ने पटियाला में अपनी सक्रियता तेज कर दी है। सिद्धू पटियाला में अपना ऑफिस खोल लिया है, जो सीधे तौर पर amrinder singh के खिलाफ मोर्चा खोलने जैसा है। उनके तेवर कैप्टन के खिलाफ हमेशा से ही तीखे रहे हैं और अब पटियाला में आ धमकने के बाद इसके और बढ़ने की गुंजाइश है। इस स्थिति में सवाल उठना लाजमी है कि आखिर क्या वजह है जो navjot singh sidhu ने पंजाब में अपनी उछल कूद बढ़ा दी है। दरअसल navjot singh sidhu को पंजाब कांग्रेस में amrinder singh के सामने मनमाफिक पद और कद नहीं मिल पाया है और इस दौरान amrinder singh लगातार सिद्धू के पर कतरते रहे हैं। पंजाब कांग्रेस के आला नेताओं से सिद्धू की कभी बनती नहीं दिखाई दी। वहीं कांग्रेस हाईकमान के साथ सिद्धू के रिश्ते कुछ अलग ही कहानी बयां करते हैं। कांग्रेस आला कमान किसी भी हाल में सिद्धू को पार्टी से अलग करने के पक्ष में नहीं है। कांग्रेस आला कमान कोशिश में लगा है कि किसी तरह कांग्रेस में सिद्धू को एक सही पद दिया जा सके। आला कमान कोशिश में है कि किसी तरह सिद्धू की सरकार में वापसी कराई जाए। काफी समय से कयास लगाए जा रहे हैं कि सिद्धू यानी navjot singh sidhu को punjab sarkar में उप मुख्यमंत्री बनाकर कांग्रेस के साथ बनाए रखने की कोशिश हो सकती है, लेकिन amrinder singh इसके लिए राजी नजर नहीं आते हैं। पंजाब में कांग्रेस अपने सबसे पुराने सिपाह सलार यानी amrinder singh को खोना नहीं चाहती है और सिद्धू को भी पार्टी में बनाए रखना चाहती है। यही कांग्रेस के लिए एक बहुत ही मुश्किल का काम नजर आ रहा है। मुख्यमंत्री कैप्टन amrinder singh चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर को अपना मुख्य सलाहकार नियुक्त कर चुके हैं। इस नियुक्ति के बाद उन्होंने कांग्रेस के विधायकों के साथ एक बैठक की थी, जिसके बाद सवाल उठने लगे थे कि प्रशांत किशोर जिसके बाद सवाल उठने लगे थे कि प्रशांत किशोर टिकट वितरण में अहम भूमिका निभा सकते हैं। हालांकि amrinder singh ने साफ कर दिया है कि प्रशांत किशोर की भूमिका उनके मुख्य सलाहकार के रूप में ही सीमित है, लेकिन पश्चिम बंगाल का उदाहरण लोगों के सामने है। तृणमूल कांग्रेस में प्रशांत किशोर के बड़े दखल की वजह से विधानसभा चुनाव से पहले ही कई नेताओं ने टी एम सी का साथ छोड़ बी जे पी का दामन थाम लिया था। पंजाब में भी ऐसी स्थितियां बनती दिखाई दे रही हैं। amrinder singh लाख सफाई दें, लेकिन कांग्रेस नेताओं में फैली आशंका का समाधान होता दिखाई नहीं दे रहा है। पंजाब में amrinder singh ही एकमात्र डिसीजन मेकर हैं। यहां कांग्रेस आला कमान की भी कुछ खास नहीं सुनी जाती है। ऐसी स्थिति में चुनाव से पहले कांग्रेस नेताओं में टिकट कटने के डर की वजह से भगदड़ मच सकती है। navjot singh sidhu के पास पंजाब में दो ही विकल्प हैं। पहला ये कि वो कांग्रेस में ही बने रहे, जो फिलहाल कहीं से भी उनके हित में जाता नहीं दिख रहा है। कांग्रेस में रहते हुए उनकी गिनती हमेशा amrinder singh के बाद ही की जाएगी। बी जे पी में उनकी वापसी असंभव नजर आती है और आम आदमी पार्टी ने navjot singh sidhu के लिए अपने दरवाजे नहीं खोले हैं। इस स्थिति में उनके पास दूसरा विकल्प नई पार्टी बनाने का ही हो सकता है। शायद यही वजह है कि उन्होंने amrinder singh के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है।
इसमें कोई दो राय नहीं है कि पंजाब कांग्रेस में amrinder singh ही कैप्टन हैं। पंजाब प्रभारी हरीश रावत भी सिद्धू को सलाह देते नजर आ चुके हैं कि उन्हें कैप्टन के हिसाब से ही चलना होगा। amrinder singh से नाराज कांग्रेस विधायकों को साथ लेते हुए navjot singh sidhu पंजाब में एक बड़ा दाव चल सकते हैं। कांग्रेस के कई वरिष्ठ विधायक मंत्रिमंडल में जगह न मिलने से नाराज चल रहे हैं और इसका फायदा सिद्धू उठा सकते हैं। दरअसल दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव से पहले ही बीजेपी और शिरोमणि अकाली दल के रास्ते कृषि कानूनों की वजह से अलग हो चुके हैं। आम आदमी पार्टी अपनी पूरी ताकत के साथ चुनाव में उतरने की कोशिश में जुटी हुई है। कांग्रेस से अलग होकर सिद्धू अगर नई पार्टी बनाते हैं तो इससे सीधे तौर पर कांग्रेस को नुकसान होगा। एक सौ सत्रह सदस्यीय विधानसभा में पांच पार्टियों के बीच होने वाली चुनावी जंग निश्चित रूप से कांग्रेस के लिए खतरे की घंटी साबित हो सकती है। वहीं बात अगर navjot singh sidhu की पत्नी की करें तो नवजोत कौर सिद्धू भी इन दिनों अपने आक्रामक तेवर दिखाती हुई नजर आ रही हैं। कांग्रेस सरकार में मंत्री रहे navjot singh sidhu के साथ ही उनकी पत्नी ने भी, नवजोत कौर सिद्धू ने भी सरगर्मियां पंजाब की सियासत में बढ़ा दी हैं। अंदाज वही पति वाला है और हमला सीधा अपनी ही सरकार पर है। एशिया की सबसे बड़ी अनाज मंडी खन्ना मंडी में उन्होंने पूर्व विधायक नवजोत कौर सिद्धू ने कांग्रेस नेताओं के सामने ही कांग्रेस सरकार को कटघरे में खड़ा कर कर सीधा कांग्रेस पर निशाना साधा और सरकार की यानी कि पंजाब सरकार की खामियों को जगजाहिर कर दिया है। लेकिन अब देखना होगा कि navjot singh sidhu और उनकी पत्नी नवजोत कौर सिद्धू के ये आक्रामक रुख क्या पंजाब की सियासत में कुछ नया उबाल ला पाते हैं या नहीं।
लेकिन अब देखना होगा कि पंजाब में सिद्धू की रणनीति और ये जो चाल या फिर उनकी ये नई पार्टी अगर वो बनाते हैं तो कितना पंजाब में कांग्रेस को नुकसान पहुंचा पाती है, या उससे पहले ही कांग्रेस आलाकमान हस्तक्षेप करके इस पूरे मामले में सक्रियता दिखाते हैं और इस पूरे मामले में जल्द ही पंजाब में navjot singh sidhu को अमरिंदर को साइडलाइन करके एक नया और एक बड़ा पद सौंप दिया जाता है। ये तो फिलहाल आने वाले पंजाब की राजनीति में ही पता चल पाएगा कि पंजाब में आके कांग्रेस क्या रुख इख्तियार करती है और इस बीच गुटबाजी को थामने के लिए क्या कुछ प्रयास और किए जाते हैं। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, अभी के लिए इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए S P N nine news के साथ।